जय माता दी साथियों, Daily Yatra Vlogs के माध्यम से जुड़े हुए सभी साथियों को मेरी तरफ से प्रेम भरी जय माता दी। मैं हूं सोमराज शर्मा, जिला रियासी व केंद्र शासित प्रदेश जम्मू व कश्मीर से। साथियों, एक बार फिर से नई वीडियो के साथ, नई जानकारियों के साथ मैं उपस्थित हूं। आशा करता हूं, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग मेरी इस वीडियो को लाइक करोगे, शेयर करोगे और आगामी दिनों में अगर आप लोग जम्मू कश्मीर में आ रहे हैं, किसी प्रकार की कोई आपको जानकारी चाहिए तो आप लोग कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें साथियों तो इंस्टाग्राम पेज Daily Yatra Vlogs को फॉलो करके भी संदेश के द्वारा छोटी मोटी प्राथमिक जानकारियां जो है आप पूछ सकते हैं और मेरी कोशिश रहेगी आप लोगों को सही समय के साथ सही जानकारियाँ साझा करने का। फिलहाल साथियों, सुबह के लगभग साढ़े नौ बजे का समय है और आप लोग देख रहे हैं त्रिकुटा पर्वत के ये खूबसूरत अलौकिक मनमोहक दृश्य। सामने चरणपाद का मंदिर के साथ अर्धकुंवारी का ये खूबसूरत जो है अलौकिक नज़ारे के साथ ये एक डिजिटली दर्शन आप लोग कर सकते हैं। और इस समय मैं बात करूं साथियों तो मौसम के मिजाज से बात करूं तो हल्की बूंदाबांदी जो है सुबह से ही लगातार जारी है पूरे कटरा में और इसके अलावा पूरे जम्मू डिवीज़न में भी जो है क्लाउडली मौसम बना हुआ है हल्की बूंदाबांदी के साथ। वहीं कश्मीर की वादियों की अगर बात करें तो वहां पर जो है बर्फबारी के संकेत मौसम विभाग ने जारी किए हुए हैं। हालांकि बात करें ताज़ा बर्फबारी एक बार फिर से वैष्णो देवी में देखने को मिली है। त्रिकुटा पर्वत पर आप लोग देख सकते हैं, ये वो पर्वत है, यहाँ पर सीधा बर्फ रात को पड़ी हुई है, हल्की बर्फबारी, और यहाँ पर भी जो है हल्की बर्फबारी फिर से होने के जो संकेत हैं वो ज़रूर आज देखने को मिलेंगे। और ये देखिए, ये खूबसूरत नज़ारा जो है सुबह सुबह का आप लोग देख सकते हैं। साथियों, मेरी कोशिश, मेरा प्रयास, मेरी पहल ये हमेशा से रहेगी कि आप लोगों को कम से कम मौसम से जुड़ी जानकारियाँ तमाम छोटी मोटी घर बैठे ही प्राप्त हो जाएं। तो फिलहाल यात्रा की अगर मैं बात करूं, निरंतर चल रही है। हालांकि ठंड का प्रकोप जो है वो ज़रूर बढ़ा है, लेकिन यात्रा में कोई कमी नहीं है। लगातार देश के अलग अलग राज्यों से मां के प्रेमी जो है, मां के भक्त हैं, पहुंच रहे हैं, परिवार संग और दर्शन कर रहे हैं। और इसके साथ साथ प्राचीन गुफा से भी थोड़ा अपडेट मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से साझा कर देता हूं। साथियों, रात के समय अधिकांश जो है इस समय प्राचीन गुफा खुल रही और यात्री जो है प्राचीन गुफा के माध्यम से दर्शन कर रहे हैं। हालांकि बीच-बीच में यात्रा का आंकड़ा जो है जब ज़्यादा हो जाता है तब प्राचीन गुफा जो है बंद कर दी जाती है, लेकिन प्राचीन गुफा के भी दर्शन जो है बीच-बीच में करने को श्रद्धालुओं को प्राप्त हो रहे हैं। और ये तस्वीरें सुबह सुबह की आप लोग देख सकते हैं, बाणगंगा में जाने वाला रास्ता है और धीरे धीरे जो है भक्त जो है अपनी यात्रा जो है शुरू कर रहे हैं सुबह सुबह ही। हालांकि मौसम थोड़ा ज़रूर बदला हुआ है, हल्की बूंदाबांदी ज़रूर इस समय नगर कटरा में हो रही है। मौसम का ओवरऑल बात करें तो बहुत ही सुहाना मौसम है। सुबह सुबह हेलीकॉप्टर की सेवा कुछ मिनटों के लिए ज़रूर चलाई गई थी, लेकिन जैसे ही ये धुंध पूरे त्रिकुटा पर्वत पर छाई हो, उसके बाद जो है हेलीकॉप्टर की सेवा स्थगित करना पड़ी। हालांकि ऐसा संकेत है कि मौसम फिर से साफ होने होगा और हेलीकॉप्टर की सेवा जो है फिर से शुरू हो सकती है। लेकिन यात्रा फिलहाल दोनों मार्ग, यानी ये वो पुराना मार्ग है और ये त्रिकुटा मार्ग है, दोनों रास्तों पे पैदल यात्रा चल रही है। तो चलिए साथियों, इन्हीं कुछ बातों के साथ, इन्हीं कुछ जानकारियों के साथ अपने दोस्त सोमराज शर्मा को दीजिए आज के लिए अनुमति। जय माता दी, जय माँ वैष्णो देवी।